आज हम आप लोगों को टीजीटी और पीजीटी में पूछे गए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस बताऊंगा, तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक वायरस अथवा विषाणु में पाया जाता है केवल डीएनए, केवल आरएनए, केवल प्रोटीन, प्रोटीन तथा न्यूक्लिक अम्ल। तो एक विषाणु या वायरस में क्या पाया जाता है? तो इसमें आंसर सही होगा प्रोटीन तथा न्यूक्लिक अम्ल। आप लोगों को बता दें कि जो विषाणु होते हैं ये न्यूक्लियोप्रोटीन्स के बने होते हैं। न्यूक्लियोप्रोटीन यानी प्रोटीन और न्यूक्लिक अम्ल, न्यूक्लियोप्रोटीन ये हो गया, कण होते हैं इसी के। इनमें केवल न्यूक्लिक अम्ल डीएनए अथवा आरएनए होता है, केवल डीएनए या तो फिर केवल आरएनए पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका जेनेटिक पदार्थ आरएनए होता है? प्लाज्मोडियम, स्टेफिलोकोकस, एचआईवी, बैक्टीरियोफेज। कहा गया है कि किसका जेनेटिक पदार्थ आरएनए होता है, तो इसका आंसर होगा एचआईवी का, क्योंकि ये वायरस है और वायरस जो एचआईवी है इसमें आरएनए जेनेटिक पदार्थ या आनुवंशिक पदार्थ पाया जाता है। आप लोगों को बता दें कि ये पीजीटी 2004 और 2013 में प्रश्न दो बार पूछा गया है। और आपको एक चीज बता दें कि पीजीटी और टीजीटी में एक दूसरे में बदल बदल करके प्रश्न आते रहते हैं, तो वो चाहे टीजीटी का हो चाहे पीजीटी का हो, दोनों तैयार कर लीजिए, कहीं भी पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर आपको बताया कि एचआईवी होगा। बताते चलें कि जेनेटिक पदार्थ अथवा जेनेटिक मटेरियल के रूप में केवल आरएनए एचआईवी में पाया जाता है और एचआईवी एक रेट्रोवायरस है। एचआईवी क्या है? एक रेट्रोवायरस है जिसका जेनेटिक पदार्थ एक सूत्री आरएनए होता है, एक सूत्री आरएनए। जबकि जो बैक्टीरियोफेज वायरस है इनमें जेनेटिक पदार्थ डीएनए होता है और कभी-कभी आरएनए भी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एचआईवी वायरस है राइबोवायरस, रेट्रोवायरस, डीऑक्सीराइबोवायरस, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अभी भी मैंने आपको बताया कि जो एचआईवी वायरस है ये एक प्रकार का रेट्रोवायरस होता है, रेट्रोवायरस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉन्टेनियर तथा गैलो को क्या प्राप्त करने का श्रेय जाता है? एड्स विषाणु, हेपेटाइटिस बी विषाणु, पोलियो विषाणु, टी टू फेस। तो इसका आंसर क्या होगा जल्दी से आप लोग सोच लीजिए। मॉन्टेनियर तथा गैलो को क्या प्राप्त करने का श्रेय जाता है? आंसर होगा एड्स विषाणु। तो अमेरिका के लुक मॉन्टेनियर तथा रॉबर्ट गैलो ने सर्वप्रथम एड्स विषाणु की खोज की थी। किसने? लुक मॉन्टेनियर और रॉबर्ट गैलो ने सबसे पहले एड्स विषाणु की खोज की थी और बाद में इसे एचआईवी नाम दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन ना तो प्राकेंद्रीय है ना ही सुकेंद्रीय है? तो निम्नलिखित में से कौन ना तो प्राकेंद्रीय है और ना ही सुकेंद्रीय? आंसर इसका होगा लास्ट वाला टीएमवी यानी टोबैको मोज़ेक वायरस जो है ये ना प्रौकेंद्रीय है और ना ही सुकेंद्रीय, यानी ना ही प्रोकैरियोटिक है और ना ही यूकैरियोटिक है। ये टीजीटी 2013 में प्रश्न पूछा गया था। आपको बता दें कि जो टीएमवी है यानी टोबैको मोज़ेक वायरस है, ये एक सूत्री आरएनए होता है। अभी आपको बताया था जिसे सजीवों की श्रेणी में नहीं रखा गया है और इसमें कोशिका संरचना होती ही नहीं है, इसीलिए इसे ना प्राक केंद्रीय कहा गया है और ना सुकेंद्रीय कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पादप विषाणु में साधारणतया होता है। पादप विषाणु में प्लांट वायरस में क्या क्या होता है? आरएनए, डीएनए, उपयुक्त दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा पहला आरएनए। एक पादप विषाणु या प्लांट वायरस में आरएनए यानी राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है। ये पीजीटी 2013 में पूछा गया था। आपको बता दें कि पादप विषाणुओं में आनुवांशिक पदार्थ अथवा जेनेटिक मटेरियल मुख्य रूप से आरएनए ही पाया जाता है, आरएनए ही पाया जाता है, जबकि जंतु विषाणुओं में यह आरएनए और डीएनए के रूप में भी मिल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन से युगल एक विषाणु की रचना करते हैं? कार्बोहाइड्रेट एवं वसा, स्टार्च एवं वसा, प्रोटीन एवं न्यूक्लिक एसिड, लिपिड्स एवं प्रोटीन। तो हम सभी लोग जानते हैं जो विषाणु होते हैं वो न्यूक्लियोप्रोटीन्स के बने होते हैं, इसीलिए इसमें आंसर कौन सा सही होगा? सी, प्रोटीन एवं न्यूक्लिक एसिड विषाणु की रचना है। ये पीजीटी बॉटनी 2013 में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायराइड्स केवल निम्न के द्वारा बने होते हैं। जो वायराइड्स हैं ये केवल निम्न के द्वारा बने होते हैं, प्रोटीन्स अणु, आरएनए अणु, स्टार्च अणु, कार्बोहाइड्रेट अणु। तो ये पीजीटी बॉटनी 2013 में पूछा गया है प्रश्न। इसमें आंसर क्या होगा जल्दी से सोचिए कि वायराइड्स किसके द्वारा बने होते हैं। तो इसका आंसर होगा आरएनए अणु के द्वारा बने होते हैं। जो वायराइड्स होते हैं ये आरएनए के एक सूक्ष्म रज्जु या स्ट्रैंड से निर्मित होते हैं और जिनमें न्यूक्लियोप्रोटीन का आवरण पाया ही नहीं जाता है। वर्ष 1971 में टी ओ डाइनर ने इन संक्रामक कारकों को वायराइड्स कहा था। 1971 में जो वैज्ञानिक टी ओ डाइनर थे इन्होंने इनको वायराइड्स कहा था। अगर आप लोग वायराइड्स पर वीडियो देखना चाहते हैं, वायरस पर वीडियो देखना चाहते हैं, बैक्टीरिया पर वीडियो देखना चाहते हैं, तो मेरे चैनल में सभी वीडियो अपलोडेड हैं, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने विषाणु की खोज की? मेयर, इवानोव्स्की, पाश्चर, उपयुक्त में से कोई नहीं। विषाणु की खोज किसने की बताना है, तो पीजीटी 2013 में ये प्रश्न आया था। इसका आंसर होगा बी, विषाणु की खोज इवानोव्स्की ने की थी। बता दें कि जो विषाणु है इसे अंग्रेजी में वायरस कहते हैं और वायरस की खोज इवानोव्स्की ने की थी। विषाणु प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड के बने होते हैं, कई बार अभी हमने आपको बताया है। और विषाणु सजीव तथा निर्जीव के बीच की कड़ी भी समझे जाते हैं। सजीवों और निर्जीवों के बीच की कड़ी कौन है? तो विषाणु या वायरस होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब एक विषाणु जीवाणु पर आक्रमण करता है तब परपोषी में प्रवेश करने वाला पदार्थ होता है। प्रोटीन परत, नाभिकीय अम्ल लिखा है, यहाँ पर न्यूक्लिक अम्ल होगा, गलत छप गया है। न्यूक्लिक अम्ल ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो ये टीजीटी 2013 में पूछा गया है, तो इसका आंसर आपको बताना है। इसका आंसर होगा बी, न्यूक्लिक अम्ल। यानी जब एक विषाणु जीवाणु पर आक्रमण करता है तब परपोषी में क्या प्रवेश करता है? न्यूक्लिक अम्ल प्रवेश करता है। आप लोगों को बता दें कि विषाणु में प्रोटीन की जो परत होती है, परत के भीतर न्यूक्लिक अम्ल पाया जाता है और विषाणु जब किसी कोशिका में प्रवेश करता है तब जो प्रोटीन की परत है वो टूट जाती है और न्यूक्लिक अम्ल कोशिका के अंदर प्रवेश कर जाता है। इस तरह से न्यूक्लिक अम्ल चला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे सूक्ष्म प्रोटीन युक्त संक्रमण करने वाला कण कहलाता है। प्रियांश, विषाणु, विषाणु, जीवाणुभोजी। ये टीजीटी 2013 में प्रश्न आया था, तो इसका आंसर होगा प्रियांश। यदि आप लोग प्रियांश पर वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानी खेत बीमारी संबंधित है। रानी खेत बीमारी किससे संबंधित है? मुर्गी पालन से, मधुमक्खी से, रेशम कीट से, मवेशियों से। तो ये पीजीटी 2011 में प्रश्न पूछा गया है, रानी खेत बीमारी किससे संबंधित है? आंसर इसमें होगा मुर्गी पालन से संबंधित है। रानी खेत बीमारी जो है ये वायरस से होने वाला एक रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी फोर बैक्टीरियोफेज उत्पन्न किए जा सकते हैं। आंत्रीय जीवाणुओं की ई कोलाई में, कृत्रिम संवर्धन माध्यम में, दोनों में किसी में नहीं। ये पीजीटी 2005 में प्रश्न पूछा गया है। टी फोर बैक्टीरियोफेज उत्पन्न किए जा सकते हैं, इसमें आंसर कौन सा सही होगा? तो पहला, आंत्रीय जीवाणु ई कोलाई में उत्पन्न किए जा सकते हैं। बता दें कि टी फोर बैक्टीरियोफेज एक विषाणु होता है जिसे ई कोलाई जीवाणु में उत्पन्न किया जा सकता है और इसका उपयोग जीन इंजीनियरिंग अथवा जेनेटिक इंजीनियरिंग में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विरियन का क्या अर्थ है? वायरस का कैप्सिड है, वायरस की पूर्ण अवस्था है, वायरस का न्यूक्लिक अम्ल है, मृत वायरस है। विरियन है क्या वास्तव में? ये टीजीटी 2005 में प्रश्न पूछा गया था, तो इसका आंसर बताना है कि विरियान का अर्थ क्या है। तो विरियान का अर्थ होता है मृत वायरस। तो एक अक्रिय वायरस को विरियान कहा जाता है, अक्रिय जो सक्रिय ना हो, और यह वायरस जीवित कोशिका के भीतर सजीव के रूप में सक्रिय रहता है। अगर जीवित कोशिका है तो उसके भीतर सक्रिय रहेगा, जबकि कोशिका के बाहर बिल्कुल निष्क्रिय होता है, एकदम निर्जीव जैसा मरा हुआ होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? मृत वायरस, यानी विरियान क्या है? मृत वायरस होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्स अथवा एक्वायर्ड इम्यूनोडिफिशियंसी सिंड्रोम उत्पन्न होता है। एड्स का पूरा नाम होता है ये एक्वायर्ड इम्यूनोडिफिशियंसी सिंड्रोम। ये किससे उत्पन्न होता है? जीवाणुओं द्वारा, कवक बीजाणु द्वारा, परागकण द्वारा, विषाणु एच आई। ये प्रश्न टीजीटी 2005 में पूछा गया था। इसमें बताना है एड्स किससे उत्पन्न होता है, तो लास्ट ऑप्शन सही होगा विषाणु एच आई वी से उत्पन्न होता है। एड्स वायरस से होने वाला रोग है जो एच आई वी से उत्पन्न होता है अथवा एल ए वी लव से उत्पन्न होता है या ए आर वी टू द्वारा भी उत्पन्न होता है। और यह वायरस प्रतिरक्षा तंत्र की कोशिकाओं को नष्ट करता है, यानी हमारे शरीर में प्रतिरक्षा तंत्र को कमजोर करता है, इम्यून सिस्टम को खत्म कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस विषाणु में सूचना प्रवाह उल्टा अर्थात आरएनए से डीएनए की तरफ होता है? टीएमवी, एचआईवी, रियो वायरस, ये सभी। ये टीजीटी 2011 में प्रश्न पूछा गया है कि निम्न में से किस विषाणु में सूचना प्रवाह उल्टा अर्थात आरएनए से डीएनए की तरफ होता है, तो इसमें आंसर होगा एचआईवी वायरस में, ह्यूमन इम्यूनोडिफिशियंसी वायरस में इसका पूरा नाम होता है। और एचआईवी एक जटिल आवरण युक्त रेट्रोवायरस है।